शुरुआत बड़े खबर से बुलेटिन की करेंगे। त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई। ऋषिकेश में आईडीपीएल की जमीन की लीज खत्म कर दी गई है। तो कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है, जो महत्वपूर्ण फैसले लिए गए वो हम आपको बता रहे हैं। आईडीपीएल की जमीन लीज खत्म कर दी है। 830 एकड़ जमीन राज्य को वापस करेगा अब केंद्र और एम्स को 200 एकड़ की जमीन मिलेगी। तो खनन कारोबारी तीन मीटर तक कर सकेंगे खुदाई। नैनीसार में निजी स्कूल को दी गई है 400 एकड़ जमीन, वो जो है वापस अब ली जाएगी। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे ब्यूरो चीफ अजीत राठी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अजीत, त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई। सबसे पहले विस्तार से दर्शकों को बताएं कि इस कैबिनेट की बैठक में क्या-क्या निर्णय लिए गए हैं।
देखिए राजीव, बहुत कई इसमें अहम निर्णय हुए हैं। इसमें सबसे बड़ा निर्णय ये हुआ है जो आईडीपीएल की जो 800 एकड़ से ज़्यादा ज़मीन केंद्र सरकार के पास थी तो उसकी लीज मार्च में ख़त्म हो रही है, मार्च 2020 में ख़त्म हो रही है। तो कैबिनेट में आज ये निर्णय लिया गया है कि वो जो ज़मीन थी, जब जिस समय वो ज़मीन भारत सरकार को सुपुर्द की गई थी वो वन विभाग की थी, वो वन विभाग के पास ही वापस आएगी, वन विभाग से वो पर्यटन विभाग को ट्रांसफ़र होगी। तो साढ़े आठ सौ एकड़ के आसपास ज़मीन राज्य सरकार को वापस मिल रही है बहुत सालों बाद। उसमें से 200 एकड़ ज़मीन एम्स के विस्तार के लिए देने के लिए सहमति बनी है राज्य और सर, केंद्र सरकार के पास। और इसके अलावा एक बड़ा फैसला है कि जो पौड़ी का जो जय हरि खाल है वहाँ एक ऑटोनोमस आवासीय विश्वविद्या आवासीय विद्यालय बनेगा और जिसके एक ट्रस्ट होगा जो उसे संचालित करेगा और उस ट्रस्ट के अध्यक्ष मुख्यमंत्री होंगे और शिक्षा मंत्री उसके उपाध्यक्ष होंगे। इससे परेशान कारोबार को लेकर के उनका।
तो कुछ तकनीकी समस्या आ रही है और संवाद बीच-बीच में टूट रहा है, उनसे हम दोबारा संपर्क करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ वो जुड़े हुए हैं। तो जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं, जो जो ज़मीन है 200 एकड़ की जो आईडीपीएल से अब जो लीज खत्म हो रही है तो वो अब एम्स के विस्तार के लिए लगाए जाएंगे। इसके साथ साथ 31 पदों, कुंभ मेले के लिए 31 पदों की जो मंजूरी है वो भी की गई है। एक बार फिर से अजीत राठी हमारे साथ जुड़ गए। अजीत, अपनी बात आप कंप्लीट कर सकते हैं अभी।
और एक सबसे बड़ा निर्णय ये हुआ है कि जो पीडब्ल्यूडी के वर्क चार्ज के कर्मचारी थे उनको पेंशन दी जानी थी। तो राज्य सरकार का ये मानना था कि 200 करोड़ रुपए का अतिरिक्त व्यय भार सरकार पर पड़ रहा है, तो उसको तीन किस्तों में देने के लिए राज्य सरकार ने अपनी सहमति दी थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का एक बीच में फैसला आया, उन्होंने कहा इनको 30 दिन के भीतर दिया जाए, तो राज्य सरकार उसके खिलाफ पुनर्विचार याचिका दाखिल करने सुप्रीम कोर्ट के लिए कुछ कर गई है। तो ये तमाम निर्णय आज रहे हैं कैबिनेट में, जो अभी आप हमारे स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं। तो इस तरह से एक जय हरी खाल वाला बहुत ही महत्वपूर्ण एक निर्णय है। एक नैनीसार अल्मोड़ा में एक जगह होती है नैनीसार, तो पिछली सरकार ने वहाँ Harish Rawat सरकार ने 400 एकड़ ज़मीन एक निजी स्कूल के लिए दी थी। वहाँ एक रुपया पर एकड़ पर वो ज़मीन दी गई थी, उसको लेकर के तब काफ़ी बवाल भी हुआ था। तो उसको लेकर राज्य सरकार ने अपना रुख स्पष्ट कर दिया है कि जिस भी निजी घराने को ये ज़मीन दी गई है वो पंद्रह दिन के भीतर स्पष्ट करे कि अभी तक वहाँ भवन का निर्माण क्यों नहीं हो सका है, और अगर पंद्रह दिन के भीतर कोई निश्चित जवाब, कोई मुकम्मल जवाब नहीं आता है तो उनसे वो ज़मीन वापस ले ली जाएगी। जी राजीव।
जी अजीत, आपका इस तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद। तो जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं इस कैबिनेट के बैठक में, वो हमारे ब्यूरो चीफ अजीत राठी ने आपको विस्तार से बताया।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।